हेलो फ्रेंट्स वेलकम टु रॉयल श्टडी दोस्तों आज के इस वीडियो में हम मद्यप्रदेश इसपैसल प्रैक्टिसेट आपके लिए तीसरा लेकर आए हैं इसके पहले हम दो प्रैक्टिसेट अल्रेडी कवर कर चुके हैं आपकी MP पटवारी MP आरक्षक याने आपकार के इस वे इस विडिऊ आ पर आपके लिए इस वेड़ाब आपके लिए लगातार इसके आलरावा आपको जो सभी PDF है वो आपको application पर मिल जाएगी application पर study material वाले section जो है यहाँ पर सारी PDF हम डाल देंगे यहाँ पर आप जाकर इसको section को देख लिजगा यहाँ पर आपको और भी बहुत सारी PDF मिल जाएगी क्लिएरे तो यहाँ पर हम question पर आते हैं इन में से करकरेका किसके लिए उत्तर दाई है आई तिंक आपने इसका right answer के लिए कर लिया होगा अपने माइन में करकरेका जो उत्तर दाई है guys यह 14 जलवायू जो होता है इसके लिए जिम्मेदार होती है तो 14 जलवायू के लिए जिम पहत गर्म होता है और फरवरी जो महिना है यह सुरू होता है जुलाई तक चलता है तो यह ग्रिस्म काल ही रहता है फरवरी से जुलाई के बीच में अगर हम बात करें दूसरी और तो मांसुन और सर्दियों में मौसम अपनी चोटी आउदी के लिए जान जाते हैं तो याद सोयाबिन से तेल निकालने का जो कारकाना हैं यह मंद्प्रदेश में हैं तो यहां पर सोयाबिन से एसको बियांगे सोयाबिन से रच्टर व्यापी आप उतपादन में, प Facevip ओसबदेश पादन में तो घोड रहता है usiजो मरनिव के सोयाबिन pharожно पर आता ही और सोयाविन से तेल निकालने का जो आपका आप सभी को यह पता होगा इसके अलाव अगर आप से पूचे जाए कि केट्चू उतपादा निकाई कहाँ पर हैं जो कि आपके शिवपुरी और बानमोर में देखने को मिलती हैं सिवपुरी और बानमोर में केट्चू यहां पर रखी गई है यहां पर इनका उतपादन हो रहा है यह कुछ चीजे हैं जो आपको याद रखना होगा व्यापम के द्वारा अपसर पूच जाते हैं अपने टेलिग्राम को जो नहीं किया इनको जोइन कर लिजगा क्योंकि जि जो भी आपके डाउट है वो उनसे पूच सकते हैं तो डिस्क्रिप्सन में लिंक के जाकर जोइन कर सकते हैं अगला कोशन है मैं दिप्रदेश में गोंड जिंजाती के बारे में निमने लिखित में से कौन सा विकल्प गलत है यह आपको बटाना है अब हम एक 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 options को प गलत निकालना है और यही भी आपका सही है कि लिए बड़ाई गीड़े से जुड़े गॉंडो को 16 हाज के रूप में जाना जाता है यह भी सही है उनके द्वारा चिमार्था की खेती प्रथा का अनुसरन है यह गॉंडो के द्वारा नहीं किया जाता है और हमसे क्या अप्रफिने देस में जो के खेती खेती प्रथा का अनुसरन है यह भील जंजाती के द्वारा बिHYल जो जंजाती होती है भील के द्वारा एप यह बीलो के द्वारा ऑकिको पीजिए किबोला ऑरता प्थो या पद्धिति को बोला जाता है तो अगर आपसे गोंड का पूछ रहे तो बारी नायक परजाति होगा और आपका भीलवод का होगा है यह क्रसी द्वारा हमारा भी option करिकांस रहेगा, यह मंतिप्रदेश के बगिलगंट शेत्र में परचली एक लोगनटा के, मुख की रूप से किसानों के द्वारा ये किया जाता है, चाहूर मंतिप्रदेश के आपसे question से यहां से 3-4 question से cover हो रहा है, पहले बाद तो question बनेगा, कि चाहू मंतिप्रदेश के किस अंचल का लोगनटे है, लोगनटा के, तो यह बगिलगंट का है, और दूसरा question बन रहा है, चाहूर जो है, यह बगिलगंट शेत्र में पर चली थे, यह क्या है, तो यह एक लोगनटा के, और इसके अलाव एक question जो यहीं पर बनाया है, इसके द्वार हैं, जो कि छाहूर नति बोला जाता है, घिलारे, तो छाहूर एक क्या है, aixòूर एक लोगनटा के, और इससे जो युड़े समधाई है, इसमें आपके हइर आते हैं, अहीर के अलावर इसमें तेली भी आते हैं, अहीर तेली, और कुमार जो जैंजाती है, कुमार समधाई, इनको basically बोला जाता है, तो यह जो है, यह तीनों इसी के अंतरगत आता है, और यह कब किया जाता है, इस तरह से भी कोश्चेट्स बनते हैं आपके, यह दिवाली के लगबक किया जाता है, दिवाली के त्योहार जो हुआ है उसके दोरान, यह चाहूर किया जाता है, नमर B के साथ में करेक्ट आंसर चला जाएगा मध्य पुर्देश में उसमें कटीबंदी जो कांटेदार 1 है इनका जो छेत्र है यह 0.263 थी सामिले और इसमें अगर हम बात करें तो 25% से 75% के सम्थिंग जो है 25 cm से वार्सी जो वर्सा होती है वर्सा की आवश्यक्ता है इसमें होती है उसने कटेबंदी जो कांटेदार 1 होते हैं इते नहीं वर्सा की आवश्यक्ता होती है और अगर हम बात करें कि यह जो छेत्र है यह कौन सा है तो इस छेत्र में कौन-कौन सा जीले है यह हम तोड़ा सा आता है और टीकमगड भी आपका आता है और इसके अलावा आपका रतलाम आता है तो यह जो जीले हैं यह आपके आते हैं उसने कटी बंदी कांटेदार वनवाले शेत्र में नहीं आपको बता दें हमारी 2022 की स्पैसल जो एबू के अगर आपने इसका डेमो भी चिकाउट नही पूरे हमने 20 प्लस टॉपिक इसमें डाल दिये स्पैसल के फॉर्मेट में उनको भी आप जाकर चिकाउट कर सकते हैं पूरी इबू के बनाए गई है और आपने अभी तक डेमो चिकाउट नहीं किया कर लिजगा क्योंकि कोई भी चार्च नहीं है किलिए जनवरी 2022 से दिसम पूरा कवर करवा दिया गया है एस्पी स्रीज वीडियो लेक्शर और पीडिया फाइल के फॉर्मेट में कोई डाउट है कुछ पएरी जट आप हमें नमबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं एप्लिकेशन को जोर से डाउनलूड कर लिए जिगर डिस्किप्टा में लिंक है य यह साइत नहीं हमारा जो सही जवाब रहेगा इस कौशन का यह रहेगा ओप्शन नमर भी यानि राजग खाद्यस निख्टिन आयोग का जो अदियक्ट्ष पूर्ना नियोपति के लिए हम बात करें उनका जो कारिकार है यह सरकार की राजग सरकार के द्वारे निर्दारि का और अधिक्तम की बात करें सुंधे के 5 वर्स या 65 वर्स 55 वर्स जो भी आयू पहले होती है उस तक इनका कारिकाल होता है नजहे तोफिट्छ करे है तो ये याद रखेगा थोटा के 5 वर्स 35 वर्स जो बें सामिल होते हैं और आयोग में कम से कम दो माईला है अनुसुचित जाती का एक सदश्य होता है ये कुछ इस तरह से इसका इस्ट्रक्टर बनाया जाता है तो ये याद रखेगा बैसकली पांच वर्स या 65 वर्स जो पहले होती है अगला कुशन है हमारा जवारा नत्य जिसे धन द्दान्य को उस्टव के रूप में मनाने के लिए ही किया जाता है और मन्ति प्रदेश के स्की उतपत्य हुई है मत्य प्रदेश के किस अंचल में ही किया जाता है ये अपका बुंदेलखंड इसमें basically किया जाता है तो बुंदेलखंड हमारा सओभ यहां से रहेगा पहला आपका clear हुआ है और किस राजि से उत्पत्र हुई है अध्यवर्दे से दूसरा यह point हो गया है जवारन किस लिए मना जाता है धन आजिको उस्तव के रूप में मना जाता है यह तो इस तरह से ये questions के आपको अलग-अलग points निकालने पड़ेंगे और इनको cover करने पड़ेंगे एक ही questions में अलग-अलग आपके 3-4 questions बन जाते हैं और यहीं से questions बनते हैं और कहीं से नए questions नहीं आते हैं questions यहीं से पूचे जाते हैं बस उनका पैतन थोड़ा सा change या घुमा भी रात दिया जाता है Gustafs 씨 में इसकी कटाई के बाद में धन और खुषी क अज silent मनाने के लिए यह नस्ति पर सिखे किया जाता है मत्रदेश के बुंदेल खर्ण शेत्र में क्लियरे तो इसको जवारनत या जवारनत के नाम से जाना जाता है अगला कोशन है सनविदान का अनुचेत कौन सा जिसमें अनुसूचित जिनजातियों को अधिसूचित किया गया है यह किया जाता है सही जवाब रहेगा हमारा आर्टिकल 342 यहने अनुचे 342 ए हमारा फस्ट सही जवाब रहेगा 342 फस्ट क्लियरे तो यहां से हमारा ऑप्शन नमर बी करिक्टांतर हो जाएगा अगला कुशन है मत्यप्रदेस जादुगर मालिन का महल किस जीले मिछ जीले मिछ दिदे हैं हरदा जीला हमारा उप्शन नमर पास की स्कुशन का सही जवाब रहेगा अगर आपसे पूछे जाएं कि यह जो महल किस नदी के किनारे बसा हुआ है यहां पर एक नदी बहती है, सयानी नदी, सयानी नदी, इसी नदी के किनारे यह महल बना हुआ है, ध्यान रहेगा, और अग्ला कुशन है, भौपाल राजि हिंदू सबाइ की इस्ताफना की, यह की थी, मास्टर लाल सिंग ने, मास्टर लाल सिंग हमारा first option correct answer रहेगा अगर हम बात करें किसके समर्था कौन-कौन थे तो 3-4 लोग और इसके समर्था थे जिसे पंदित, चतुर नारायन मालवी, जमुना मुखरिया इसके अलावा लक्षिवी नारायन सिंगन और एक-दो और थे, इनका नाम भी आप याद रखीगा, अगला कोशन है हमारा बोपाल राज हिंदु सभा की स्थापना किस वर्स हुई थी अभी हमने आपको बताया है कि किस ने की थी तो मास्टर लाल सिंग ने की थी और कब की थी किस वर्स हुई थी ये आपको बताना है सही जवाब रहेगा हमारा उप्षिन नमर बी 1934 में, 1934 में इसकी स्थापना हुई थी तो याद आप रखेगा अगला कोशन है हमारा जवाहर लाल नेरू की अधिक्ष्टा में स्थापित अखिल भारती राज जन सम्मेलन अखिल भारती राज जन सम्मेलन से प्रेदित होकर किसकी स्थापना की गई सही जवाब रहेगा हमारा भोपाल राज मंडल की राज प्रजा मंडल की तो यहाँ से हमारा D option करेक्ट आंसर हो जएगा बोपाल राज प्रजा मंदल की स्थापना की गई थी जवाल लाल निरू के अज्यक्ष्टा में स्थापित अकिल भारती राज जन सम्मेलन से प्रहणित होका हमारा option number D इस question का सही जवाब रहेगा बोपाल राज प्रजिया में जो मंडल की स्थापना है ये तो बोपाल राज प्रज्यमन लेते स्थापना इससे प्रहधित होकर की गई थी और option बना की कब की गई थी इसका सही जवाब राइगा से नाइट 8 यहां से हमारा ऑट्रांसर देगा 1938 में इसकी स्थापना हुई थ इसमें से बताना है कि कौन सा विंद प्रदेश मिस्तित नहीं है इसमें से बताना है कि कौन सा विंद प्रदेश मिस्तित नहीं है इसके अलावा आपका यह जो बैडान है यह बैदान है यह प्रिबियाट एक्जाम है उन्में से निकाले यह एक्जक्ट एसा ही लिखे उसमें भी वह सारी गल्तिया रहती है पुराने पेपर्स में यह बैड़ा नहीं इसको कर लिजगा थोड़ा सा आप उसमें और यह बैड़ान किस जीले में आता है तो यह आपका सिंग रोली ज यह पूछ शती शत्रता शत्रता इसको कर तो बिटन गालता यहां पर इसी तरह से आपको कैशक्स भी लगाने है अगला कुश्यव Marianat जीले के और फोरसा गाओ ने लगता है नागां जीले की नागा जीले जो मेला है किस जीले में लगता है असाद इसे बता देते हैं मुरेना जीले में लगता है और अब q sogenan हमने यह ऐसे ही कोसित करते हैं इसलिए ऐसे बताते हैं जहां से कोई डाउट आप नहीं बच्टा है ले इस तरह से याद रखेगा और नागा जी को जो मेला लगता है यह हर वर्स लगता है गाइस मुगल समरा टकबर के से में जो है आयुजित किया गया था उस तामें महिपार करता है अभर ये हिंडी महिने का ही हंदी 125 क अगला कोशन है मध्य प्रदेश की सबसे चोटी जन जाती इसका नामें कँमार जन जाती हमारा C option इस question का सही जवाब रहेगा मद्यप्रदेश का काउन सा इस्तान कंस वदा उस्तव के लिए विस्व प्रिसिदे सही जवाब इस question करेगा साजापूर option number C के साथ में correct answer हो जाएगा अगला question है हमारा मद्यप्रदेश के किस गनी तक इने linear programming के लिए बहुपद algorithm का विस्कार किया था और इनको तो I think आप सभी जानते हैं तो इस्टार लगा लिए जगा तो सबसे ज़्यादा questions व्यापम में बनते हैं ऐसी कोईसी exam नहीं होती है जिस exam में इसे related questions नहीं बनता है यहां से हमारा correct answer रेगा नरेंद्र कर्माकर नरेंद्र कर्माकर option number C के साथ में हमारा correct answer चला जाएगा अगला question है निमने विकल्पों में से कौनसा सथी है तो हमको यह options पहले पढ़ने है क्राइबस त्वारा क्या जाता है हमको कौनसा बताना है तत्य पताना है कि कौनसा सँखेगा है तो हम से क्या पूचा है, सही पूचा है, उप्रोक तो सभी सही है, तो यहां से हमारा option number D is question का सही जवाब रहेगा, क्योंकि इसमे सभी सही है, अगला question है, सीतार मैया मदप्रदेश के पाइले राजिपाल थे, और एक नॉबर 1956 से कब तक राजिपाल के पर यह रहे है, सही question जो रहेगा हमारा, मतलब सही जो answer रहेगा इस question का, यह रहेगा हमारा option number, क्या रहेगा, सी रहेगा, correct answer, 13 जून से, 13 जून 1957 तके रहे हैं, एक नॉबर 1956 से, तो याद रहेगा, सी option के साथ में correct answer चला जाएगा, देखिए, अब आपको date भी याद रखना है, क्योंकि date से related भी questions पूछी जाने लगे हैं, एक नॉबर 1956 से कब तक ये रहे हैं, ऐसा भी पूछ लिया है, और इसमें जो difference देखने को मिला है, यह महिने का ही देखने को मिला है, यह आपको date भी याद रखना है, महिना भी याद रखना है, और आपको year भी याद रखना है, तीनों चीज़े आप याद रखना है, कौन सा मुक्यमंत्री कब से कब तक रहे हैं, या कौन से राजपाल कब से कब तक रहे हैं, और उनका करम भी याद रखना है, और उनके कारिकाल में अगर कुछ इस पैसलिस चीज़े हुई हैं, तो वो भी विसेस भी याद रखीगा, क्लिए रहे हैं, तो यह जो सितार में यहां है, यह मद्यप्रदेश के फस्ट जो थे यह थे गवर्नर थे, यह राज़पाल आप बोल सकते हैं, फस्ट गवर्नर यह राज़पाल यह थे, एक नॉबर उनिसे शपपन से तेरा जून 1957 के बीच में यह जो है, राज़पाल के पतपर रहें, किलि मंगो भाई जो छगन भाई यह मंद्यप्रदेश के कौन से नंबर के राजपाल है, जल्दी से कमेट करके बता दीजेगा. अगला कोशन है, हर्दा जीले मिस्तित मकदई का पीला, मकदई वंस के किस सासथ के द्वारा बनवाया गिया था, इस तरह से कोशन सापका बन दा ह सब्सक्राइब सभूआ के द्वारा मकदाई के बनवाया गया है उप्शन नमर C कर्रेक्ट आंसर हो जाएगा अगला कोशन है क्रेशन राव पंडित किस घराने से समंझी थी सही जवाब रहेगा हमारा ग्वालेर घराना option number B correct answer हो जाएगा क्रिश्न राव पंडित ग्वालेर घराने से संबंधी थे एक संगीतकार थे ये और ग्वालेर घराने का प्रमोग गयाग इनको माना जाता था इसको क्रिश्न राव पंडित को इनके जन्म की बात करेगाई तो जन्म हुआ था इनको 26 जुलाई को इनका जन्म 26 जुलाई 1893 को हुआ था तो ग्वालेर में ही इनका जन्म हुआ था किलिए इनके पिता जो थे संकर राव पंडित क्रिश्न राव पंडित के जो पिता थे संकर राव पंडित थे और वो भी एक लेगनी संगीतकार के रूप में जाने जाते थे तो क्रिशन राव पंडित भी संगीतकार थे और गौलेर घराने से इंद का संब्ध रहा था अगला कोशन है मत्यप्रदेश लोकसिव आयोग का गठान एक नॉम्मर 1954 को राजिप उनर गठन दिनियम की किस धारा के अनुसार किया गया था मोस्ट इंपोर्डेंट कोशन है सही जो आप रहेगा धारा एक तो अठारा पीन के अंतरगत हमारा ऑप्शन नंबर फरस्ट के साथ में खरेक्ट आंसर हो जाएगा डीवी जो रहेंगे ये मत्यप्रदेश लोकस आयोग इसका मुख्याले कहां परें इंदोर में है और इसका जो इसका अपना हुईतिक गठन किया गया था यह एक नौबर दिन्सीचपण को किया गया था अगला घुषिने बढ़वानी स्थीत 52 गजा को किस और नाम से जाने जाता है 52 गजा जो है यह आपका बढ़वानी में है यह तो डाउट आपका फिलियर हो चुका है इसको एक और नाम से जाने जाता है जिसका नाम है चूल गिरी चूल गिरी सी उप्षन के साथ में सही जवाब हमारा रहेगा मद्य प्रदेश में 15 अगस्त 2003 को तीन नए जीले और बनाए गए जिसमें क्या असर था यह आपको ब गलत बताना है है रही है आपको चूड़ दिन महीं इसको नहीं किया था है हमारा सी और सही जवाब हो जाएगा अगला कोष्गा आहारा नेमन ने लेखे इतने से क्योंसे जीस चुछ करे टिए फास्टे अरूर्च भी नट या बिलवा का उतपादन कहां किया जाता है तो ये बेलवा बैसिकली इसको बोला जाता है और इसका जो उत्पादन किया जाता है ये चिंदवाड़ा जेले में किया जाता है तो C option नमर B के साथ में correct answer चला जाएगा और अगर बात करें मध्यपरदेश में कितना उत्पादन होता है भारत में तो ये कि भारत की कुल लकड़ियों का अगर मध्यपरदेश में उत्पादन हम देखें तो ये लगबग 20% के संपूर्थ होता है अगला कोशन है अलीजा प्रकास किसे ने लिखा था अलीजा जो प्रकास लिखा था ये लिखा था पदमाकर ने पदमाकर B-option का रिक्थांसर हो जाएगा अलीजा प्रकास असरह में लिखा गया था जब वो गवलियार के महा राज़ा जोलृतattendरा उस के दरबार में थे उस टाइम पर इन्हों ने अलीजा प्रकास लिखा था अदमागर के द्वारा यह लिखा गया था next question के और आगे बढ़ते हैं अगला question है इस हमारा बानबट ने नेमने में से कौनसी रश्ना नहीं लिखी सही जवाब इस question का क्या रहेगा देखे बानबट के द्वारा निमने मैंसे कौन से लिखी गई थी, इस question का जो सही जवाब रहेगा, देखे कौन से लिखी थी पहला है, आम यह बता रहे थे, पारवती, बिल्कुल सहीर यह लिखी थी, चैंडी सतक और कादमबरी, यह बानबट के द्वारे लिखी गई थी, बाकि अमरबट जो है, यह बानबट नहीं लिखी थी, तो यह नहीं लिखी थी, और हम से क्या पूचा है, कौन सी नहीं लिखी है, जो नहीं लिखी है, वह हमें बताना है, तो B वाली नहीं लिखी थी, हमारा correct answer A का option B, इस तरह से आपको कौशस बनाने, लिए रहे, तो हर् इननों के द्वारा ही लिखा गया था, और इनके, इन जिस पर भी काफी अच्छे पैसल ओफर चलता है इस पर भी कोई डाउट है कुछ वरी से ये कॉंटेक्ट नमर आपको देखके एं इन पर आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं इस वैसल आफर चल रहे हैं सभी और आप एक बार देमो जासे काउट कीडिका डिस्क्षिप्शन में आप फूल जाएगे